स्प्रे आया। मुझे लगता नहीं कि गॉडलाइक भी जोन के एज पे आएंगे अटैक करने के लिए। वहीं आईकू सोल पड़ोसी बन चुके हैं यहाँ पे इंस्पिरेशन ई स्पोर्ट्स के। देखने वाली बात, इस फाइट को कितनी जल्दी अंजाम दिया जाएगा। ऑफ कोर्स आईकू सोल के पास एडवांटेज है, पॉइंट्स उनके पास काफी ज्यादा, और वहीं इंस्पिरेशन, थोड़ी सी इंस्पिरेशन चाहिए उनको आज के दिन में पॉइंट्स लेने के लिए।
जी हाँ, पर थोड़ा बचकर रहने की जरूरत है क्योंकि global ESPORTS हर एक टीम को देख सकती है और साथ ही साथ टीम एंटिटी मुझे लगता है कि वो भी आईएनएस के खिलाड़ियों को देख पाएंगे। पर मैं अभी देख रहा था कि नकुल वो अपनी टीम से बहुत ज्यादा दूर थे और आप सर्कल का शिफ्ट तो देखिए, टीम एंटिटी उन्हें कहीं जाने की जरूरत नहीं है, पूरा सर्कल उनके पास है। और उसके बाद इंस्पिरेशन वो सर्कल के अंदर, आईकू सोल वो तीसरी टीम जो सर्कल के अंदर आपको दिखाई देगी, बाकी सारी टीम सर्कल के बाहर है। बट टीम एक्सपार्क, बस आप रोटेशन उनकी देखिए कि हर बार कैसे वो परफेक्ट रोटेशन आपको उस टीम के द्वारा दिखाई देती है। अभी भी आप देखिए नदन एजेस खाली और आसानी से वो जोन के अंदर पहुंच पाएंगे।
मैं तो कार्निवल गेमिंग के दो प्लेयर्स को भी देख रहा था मेजी, जोन के अंदर तो वो भी पहुंच चुके हैं, कंपाउंड उनके पास भी है और अब उस कंपाउंड को डिफेंड करने की बारी है। वैसे ये जो कंपाउंड हम देख रहे हैं जो अभी आईकू सोल और इंस्पिरेशन के पास है, कुछ देर पहले पिछले जोन के आने से पहले स्लग यहाँ पे थे। global ESPORTS चाहती तो वो यहाँ पे भी आ सकती थी, बट वो वापस माउंटेन पे गए और अब मुझे लगता है कि उसका नुकसान उनको भुगतना पड़ सकता है, because zone के अंदर जगह बनाना इतना आसान तो नहीं होगा।
जी हाँ, पर मैं देख रहा था टीम गॉडलाइक की रोटेशन बहुत ज्यादा दूर से वो रोटेट करते हुए दिखाई दिए। वो टीम वापस से जॉर्ज पोल कंटेनर्स पर गई और अब जहां से हमने टीम एक्सपार्क को रोटेट करते हुए देखा था वहां से वो टीम रोटेट करने की कोशिश कर रही है। अगर वो पहले नहीं रुके और सीधा जोन के अंदर आए, बहुत ज्यादा मुश्किलात उनके लिए हो सकती है। पर इन सब के बीच में मान्या नॉक किया गया है और आसानी से फिनिश किया जाएगा। पर वो इंसेन के अफू थे जिन्होंने मान्या को समाप्त किया और इंसेन, याद रखिए कि उन्हें भी बहुत ज्यादा अंकों की जरूरत है क्योंकि पहले दिन वो बहुत बढ़िया खेल कर गए, कल का दिन उतना अच्छा नहीं था और आज के दिन पे शुरुआत अच्छी करी गई, एक फिनिश तो उनके खाते में।
मुझे लग रहा था कि global esports versus iQOO Soul, ये जो राइवलरी चल रही है पिछले कुछ समय, बट इस ओपन एरिया के अंदर गॉडलाइक का जो प्लान है वो बेहद ही सिंपल है। हम गाड़ी से उतरेंगे नहीं, बट एक्सपार्क वो भी यहाँ पे रुकने वाले नहीं है, वो अटैक यहाँ पे जरूर करेंगे और ओपन एरियाज के अंदर आप ससेप्टेबल हो कि आपके ऊपर नेट्स भी आएंगे। बट रिटेलिएशन ट्रॉय का सारंग को करा जाएगा डाउन, एडमिनो ड्राइव बाय करने की कोशिश, बट सारंग का फिनिश एंटिटी के पास जाएगा। एडमिनो की गाड़ी फंसी, उनकी किस्मत रुकी और वो भी यहाँ पे नॉक होते दिखे।
और इसी चीज की मैं बात कर रहा था कि अगर आप जोन के बाहर रुककर स्काउटिंग नहीं करते हो तो फिर आपको दिक्कतें होंगी ही होंगी। ये तो बेसिक्स कहता है कि अगर आप सर्कल के बाहर से आ रहे हो तो आपको पता होना चाहिए कि सर्कल के अंदर वो टीम्स कौन-कौन सी है जो मौजूद है, और एटलीस्ट ये पता होना चाहिए कि आप रुक कहां पर सकते हो। वहां पर एंटिटी उन्होंने देख लिया, आसानी से उस खिलाड़ी को समाप्त किया गया और अभी भी तीन खिलाड़ी बचे हैं टीम गॉडलाइक के। पर फिलहाल के लिए INS versus team Insane versus iQOO Soul, उनकी फाइट चलती हुई शैडो वो अभी भी डाउन है, रिवाइवल के लिए वो अफू के पास गए तो सही, और नीचे एक और खिलाड़ी डाउन था, उनको भी रिवाइव किया जा रहा है, यानी कि इंसेन वो आपको चार खिलाड़ियों के साथ एक बार फिर से देखने को मिलने वाले हैं। और अगर आईकू सोल वो चाहे तो फाइट ली जा सकती है, पर वो इंतजार कर रहे हैं। और आप सोचिए कि ये सारी ही टीम जोन के बाहर है, गॉडलाइक वो जोन के अंदर पहुंच पाए। और अब मैं कह सकता हूं कि ये एक अच्छी रोटेशन जहां पर उस फाइट को डिसएंगेज करी गई और वो जोन के अंदर आए, रिजेस का कवर लिया गया और अब आप गाड़ियों का इस्तेमाल कर सकते हैं।
देखिए हमने एक ट्रायंगल देखा था यहाँ पे, बट इंस्पिरेशन बहुत स्मार्ट निकले, वो इन दोनों टीम्स को फाइट करने दी और खुद वो निकल गए जोन के अंदर। बट मैं देख रहा हूँ global ESPORTS का एक खिलाड़ी नजरें गड़ा के बैठा है इस फाइट के ऊपर और वो काफी जल्दी अटैक भी कर सकते हैं यहाँ पे। वहीं आइको सोल पॉइंट्स ऑलरेडी हैं उनके पास काफी ज्यादा, देखने के बाद वो क्या करते हैं। वहीं team Xspark they are on a rampage right now. Team Limra esports उनका एलिमिनेशन, बट आइको सोल क्या वो कुछ खास कर पाएंगे? रोनी उनका लेजेंडरी स्प्रे, एक प्लेयर को करा डाउन, डैमेज काफी ज्यादा और भी डील किया है बाकी प्लेयर्स को, लेकिन अभी भी क्लच करना बाकी। टीम इंसेन, हम जानते हैं कि गन गेम कितना स्ट्रॉन्ग है उनका, बट आइको सोल दो प्लेयर्स एक गोल के जीत हो उनकी।
और साथ ही साथ global ESPORTS को आप देखिए कि कितना ज्यादा उन्होंने दोनों ही टीम को परेशान किया। और अब रॉनी वो बसते आखिरी खिलाड़ी, उनको भी डैमेज पड़ा, अंदर वो खिलाड़ी मौजूद था, उन्हें आसानी से डाउन किया जाएगा, समाप्त कर दिया गया। फू उनको हील करने का मौका नहीं मिला। चलिए उनके पास तो फर्स्ट एड ही नहीं है, पर जब कम से कम जो खिलाड़ी नॉक पड़ा हुआ था उसको वो समाप्त कर सकते थे, पर वो भी करने दिया नहीं गया। निंजा बॉय वो पहले से ही तैयार दस टीम।
में नहीं आया। global ESPORTS ने निर्णय लिया कि वो लेट रोटेशन करेंगे, बट क्या उनको जोन में जगह मिल पाएगी? ये भी बीस्ट जोनाथन को डाउन करेंगे। global ESPORTS बीस्ट वो आगे बढ़ रहे हैं और जेली को भी यहाँ पे डाउन किया गया। ट्राई बाइस काफी शानदार, बट एनटीटी के पुकार थे जो जोनाथन का फ्रैग चुरा लेंगे।
अब एक आखिरी खिलाड़ी सिंप बचा हुआ अपनी टीम से, और यहां पर अगर वो खिलाड़ी समाप्त हुआ, नाम लेते ही इस लगाए और उन्होंने समाप्त भी कर दिया, यानी कि शून्य अंकों के साथ आपने इस मैच से एग्जिट लिया। और मैं इसी चीज की चर्चाएं कर भी रहा था कि अगर आप इतना वाइड रोटेट कर कर आ रहे हो और आपके पास इंफॉर्मेशन नहीं है, सिचुएशन ऐसी ही बनेगी। और पिछले दो दिनों में भी कुछ इस प्रकार का रोटेशन देखने को मिला था। पर जैसे हम लोग हमेशा स्पीरो बात भी कर रहे हैं कि जैसे जैसे अंत करीब आएगा, वो टीम जो ऊपर मौजूद है वो डोमिनेट करने की कोशिश करेगी, उन्हें वो फिनिशेस चाहिए होंगे, उन्हें वो डोमिनेशन दिखाना है, क्योंकि अब बारी है लैंड फाइनल्स।
थोड़ा सा ज्यादा उसको बढ़ाया गया। global ESPORTS एंटिटी एक मुकाबला इन दो टीम्स के बीच में, और यहाँ पे अगर इस कंपाउंड की फाइट की बात की जाए, टीम एक्सपार्क के सामने इंस्पिरेशन ई स्पोर्ट्स और हैदराबाद हाइड्रास का वो एक खिलाड़ी जो अभी भी होल्ड कर रहा है, मैड्रैक, रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज्यादा उनके ऊपर। बट आप देखिए तो सही, एक्सपार्क को डर है ही नहीं, आठ फ्रैग्स वो ऑलरेडी निकाल चुके हैं, नीड्स अभी भी वो कर रहे हैं, जोन के अंदर जाना अभी भी बाकी। बट एंटिटी मिनी मैप में मैं देख सकता हूं काफी करीब है यहाँ पे।
पर एक और बात होगा कि कट, कट, जो हमारा कट ऑफ है वो उतना ऊपर नहीं जाएगा, यानी कि आप कम अंकों के साथ भी अपने आप को आगे लेकर जा सकते हैं। स्टार बॉय, उन्होंने मैड्रिक को देख रखा, आखिरी वो खिलाड़ी मौजूद है मैड्रिक, बहुत बड़ा भार है उनके सर के ऊपर, पर मैड्रिक वो कर क्या रहे आपके सामने वो खिलाड़ी आ गए और अब आप गाड़ी की तरफ देख रहे थे। स्टार बॉय, उन्होंने मैड्रिक को डाउन किया, समाप्त किए जाएंगे।
हैदराबाद हाइड्रास उनका एलिमिनेशन, और इतना सरवाइव करने के बाद भी मात्र वो प्लेसमेंट पॉइंट लेकर जा पाए, पर आईएनएस वो भी सर्कल के अंदर नहीं जा पाए, उनके खिलाड़ी प्ले जोन का शिकार हो गए।
What? पर टीम एक्सपार्क ये क्या रूप देखने को मिल रहा है इनका, क्या फ्रैग्स वो निकाल रहे हैं। एनटीटी को खत्म किया उन्होंने अभी अभी और प्राइम वो global ESPORTS पे नॉक निकाल रही है। Team XSpark on a different level, 12 frags इनके नाम के आगे बहुत जरूरी है, तब प्राइम भी अपने प्राइम फॉर्म में आते हुए।
और आप सोचिए कि अगर गॉडलाइक इसी तरीके से अगले दो मैच खराब खेलती है तो प्राइम क्या पता वो टीम हो जो उनको पछाड़ कर अपने आप को ऊपर लेकर जा पाए, क्योंकि कल के दिन पे उन्होंने शुरुआत बढ़िया करी और आज तो नौ फिनिशेस है जोरो, ऑलरेडी छह फिनिशेस के साथ वो खिलाड़ी आपको दिखाई देगा। हालांकि अभी भी टीम सर्कल के बाहर है, पर global ESPORTS कम तो खैर ये भी नहीं, निंजा बॉय वो पांच फिनिशेस के साथ है, स्लग वहां पर मौजूद थे, नॉक निकाला जाएगा और बाकी जो खिलाड़ी नॉक थे उन्हें समाप्त भी किया जाएगा, ब्रूक वो भी समाप्त कर दिए जाएंगे। और जी टोटल नौ फिनिशेस जोरो, उनकी भी पोजीशनिंग उन्हें पता है कि हाँ वो खिलाड़ी वहां पर मौजूद, पर टीम एक्सपार्क लगता तो है कि इस मैच में भी वो चिकन डिनर निकाल सकते हैं।
मुझे लगा मैंने जल्दी बोल दिया, सिर्फ एक टीम नहीं है जो एक्सपार्क को फील कर पा रही है, यहाँ पे हर एक टीम है वो अग्रेशन को फील कर पा रही है। The spark is there and that nade is there as well, but वो नेड थोड़ा सा शॉर्ट रह गया। एक और नेड यहाँ पे आएगा, डैमेज इसका जरूर मिलेगा। जी हाँ, डैमेज मिला, शैडो को भी डैमेज, चलिए वो भी यहाँ पे down. Team XSpark on the back foot and Global Esports they are fighting with everything they got, but Prime Zoro थे जो पीछे से आके वो फ्रैग चुराते हैं।
देखिए वो फाइट नहीं कर रहे, वो ध्वस्त कर रहे सामने वाली टीम को, जिस तरीके से ग्रेनेड्स थ्रो करे जा रहे हैं। और आप स्लग को देखिए, थोड़ी देर पहले हमने जब उनको गाड़ी चलाते हुए देखा था, उन्होंने फ्लैग्स निकाले थे, एक बार फिर से उन्होंने गाड़ी उठाई, पर जोरो मुझे लगता नहीं है कि वो जोन के अंदर जाने की चाह रखते हैं। ऑलरेडी उनके पास फिनिशेस आ चुके हैं। वहीं पे टीम एक्सपार्क वो भी सोच रहे हैं भैया हम नहीं दे रहे अपने फिनिशेस, पर global ESPORTS डोमिनेशन किसे कहते हैं वो आप जान पाएंगे इन दो टीम से। नाम है global ESPORTS और साथ ही साथ टीम एक्सपार्क। स्लग वो खिलाड़ी जोन के बाहर चला गया, उन्होंने वो फिनिश भी अपने हाथ से जाने नहीं दिया।
Too easy 4G Global Esports लेके जाते हुए एक massive winner winner chicken dinner, और इसी के साथ टॉप 8 में अपनी जगह थोड़ी हद तक तो सुनिश्चित उन्होंने कर ही ली है।